Hello everyone, welcome back to my new video. So दोस्तों कैसे हो? I hope कि आप लोग सब अच्छे होंगे। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD constable 2023 की भर्ती को लेकर। जैसा कि मैंने इसको लेकर एक वीडियो डाला था, उसमें आप लोग का एक क्वेश्चन जो कॉमन आया हुआ था वो था ये कि AGE LIMIT कितना होगा। तो इस वीडियो में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। दूसरी बात है कि भर्ती कब तक आ जाएगी वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और तीसरी बात है कि तैयारी को लेकर भी आप लोगों ने कुछ ऐसा कमेंट किया था कि तैयारी कैसे करें। तो तैयारी करने से पहले भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आप लोगों को समझना ज़रूरी है। ओके, तो ये सारी बातें हम लोग आगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो है वो समझ लो। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि अभी जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है 2021 वाली भर्ती की, वो भी चल रही है, उसका भी मेडिकल होना बाकी है। तो इस भर्ती में बहुत सारे कैंडिडेट जो रिटर्न क्वालिफाई नहीं किए थे, तो वो भी आप SSC GD की तैयारी स्टार्ट कर दो अगर आपको इंटरेस्ट है तो। बहुत बच्चे फिजिकल में भी डिस्क्वालीफाई हो गए थे और अभी आने वाले समय जो आपका मेडिकल होगा उसमें भी बहुत बच्चे डिस्क्वालीफाई होंगे। इवन की फाइनल मेरिट लिस्ट तक भी जो है बच्चे डिस्क्वालीफाई होंगे। तो जिनका भी कटअप से 1-2 नंबर एक्स्ट्रा है तो वो नेक्स्ट भर्ती की भी साथ साथ तैयारी करते रहो, ठीक है। ये कड़वा सत्य है, लेकिन क्या कहे, कहना तो पड़ेगा ना कि आप लोग SSC GD 2023 की भर्ती के लिए भी तैयारी करते रहो, ठीक है। और एक बात जो अभी रिसेंटली में TOD जो लागू हुआ है आपके आर्मी, एयरफोर्स और नेवी को लेकर, जो TOD लागू हो चुका है, उनकी वैकेंसी भी I think जो है मेरे ख्याल से स्टार्ट हो चुका होगा आर्मी वगैरह की। तो उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट जो है काफ़ी इंटरेस्ट रखते थे आर्मी में जाने के लिए। तो उस TOD को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट निराश भी हुए इस चीज़ को लेकर। तो अब जो है उन लोगों का थोड़ा सा फोकस जो है ना वो आपका SSC GD constable 2023 की भर्ती के ऊपर होगा। तो इसीलिए गाइस ये भर्ती आप सभी के लिए, जो उनके लिए भी है और जो इस वैकेंसी में फेल भी हो चुके थे उनके लिए भी, तो ये भर्ती काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो बात बाकी जो है आगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ़िलहाल हम वीडियो को शुरू करते हैं। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये रेड कलर का बटन दबा के सब्सक्राइब कर लो, ताकि जब भी मैं SSC GD 2023 से रिलेटेड कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हाल फिलहाल में SSC अपने वेबसाइट पे जो है ये 70,000 वैकेंसी, एडिशनल वैकेंसी को लेकर ये नोटिस डाला हुआ था। अगर आप लोगों ने देख लिया, समझ लिया तो ठीक है, लेकिन ये एडिशनल वैकेंसीज को लेकर ये नोटिस डाला गया था कि ये एडिशनल वैकेंसीज दी जाएगी। तो फिलहाल गाइज अभी SSC के कैलेंडर जो जारी किए गए थे 21-22 को लेकर, तो ये कैलेंडर में अभी एक लाइन से ये वैकेंसी लगी पड़ी है, ठीक है। तो इसमें हम बात करेंगे अभी। तो इसमें जैसे कि आपका ये एक CPO हो गया, तो CPO आपका 2,500 से 3,000 के आसपास इनकी वैकेंसी रहती है, जैसा कि आप पिछले पिछले वैकेंसी को देख सकते हो तो ये इतना वैकेंसी हो सकती है। बाद बाकी ये जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का भी वैसा कुछ खास वैकेंसी रहता नहीं है। और यहाँ पे एक बड़ी वैकेंसी आपका ये हो सकती है कांस्टेबल इन दिल्ली पुलिस, ठीक है। तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की भी वैकेंसी यहाँ पे आपका लाइन में लगा हुआ है, जो कि आपका वो जनवरी में कहा गया, जनवरी 2023 में कहा गया। तो ये भी लगभग 7-8 हज़ार या फिर हार्डली 9,000 के आसपास जो वैकेंसी रह सकती है, ठीक है। तो सबसे बड़ा वैकेंसी जो है आपका ये कांस्टेबल GD ही होगा, जो कि आपका 2023 फरवरी में डेट दिया हुआ है कि ये नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। और ये अब मेरे ख्याल से जो है ये थोड़ा जल्दी ही आ सकता है, क्योंकि जैसा कि आप सबको मालूम है कि जो PMO के तरफ से जो ऑफिशियल ट्वीट आया हुआ था कि वैकेंसी भर्ती प्रक्रिया को जल्द से जल्द जो है रैपिड एक्शन मोड में जो है प्रक्रिया को कंप्लीट की जाए। जैसे और वैसे भी आप लोगों को मालूम होगा कि इलेक्शन का भी समय है 2024 का, तो इसीलिए जो है इसके वजह से ये सारी चीज़ें हो रही है, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे यहाँ पे सबसे बड़ा जो क्वेश्चन था आप लोग का यहाँ पे कि AGE LIMIT क्या होगा। तो AGE LIMIT को समझने से पहले यहाँ पे दो वैकेंसी, दो भर्ती की जो है यहाँ पे AGE LIMIT लिखी हुई है, मैं आपको समझा देता हूँ। AGE LIMIT इसमें 18 से 23 होता है और आप सभी को मालूम होगा कि 18 से 23 जो है इसका बेसिक AGE LIMIT होगा। तो ऊपर वाला जो ये नोटिस है ये आपका 2018 वाला है और ये नीचे वाला जो नोटिस है ये आपका 2021 वाला है, ठीक है। तो 18 से 23 ये मिनिमम एज है, इसका बेसिक एज है। उसके बाद अब इसमें आप पूछोगे कि एज जो है वो कब से काउंट होता है, तो एज जो है आपका वो अगस्त से पहले, 1 अगस्त से पहले तक जो है आपका एज कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। वैसे आप 2018 का भी देख सकते हो, यहाँ भी एज 1 अगस्त से ही मांगा था और 2021 वाली भर्ती में भी 1 अगस्त से ही मांगा था, ठीक है। तो इससे आप समझ सकते हो कि 1 अगस्त से पहले ही आपका जो है क्राइटेरिया एज का वो फुलफिल होना चाहिए। अब हम बात करेंगे AGE LIMIT को लेकर कि यहाँ पे कब से कि कौन से ईयर से कौन से ईयर तक का जो एज मांगा जा सकता है, ठीक है। तो 2018 की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हो कि 2 अगस्त 1995 से लेकर 1 अगस्त 2000 के बीच मांगा गया था और 2018 के बाद 3 साल के बाद भर्ती आई हुई थी आपका 2021 का, ठीक है। तो अब यहाँ पे 95 था तो यहाँ पे 98 कर दिया, यानी कि 3 साल को 3 साल इंक्रीज कर दिया। और वैसे यहाँ पे 2000 था और 2000 से यहाँ पे 3 साल इंक्रीज़ कर दिया, तो 3 साल के बाद वैकेंसी आई थी तो 3-3 साल जो यहाँ पे इंक्रीज़ कर दिया। और अभी वाली जो वैकेंसी है वो आपका 2023 में आने वाली है, ठीक है। तो 21 के बाद हो गया 22 और 23, तो लास्ट जो है आपका यहाँ पे 1998 है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये आपका 1998 है, तो ये हो सकता है AGE LIMIT आपका 2000 हो जाए, ठीक है, 2000 हो जाए। और उधर आपका 2008 था, 8 ही था ना, हाँ यहाँ नहीं सॉरी, यहाँ पे 2003 था, तो यहाँ पे अगर आप 2 साल बढ़ा सकते हो तो 2005 हो जाएगा। तो मिनिमम आपका 2000 और लास्ट जो है आपका वो 2005 हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये आपका ये वैकेंसी जस्ट 2 साल के बाद आ रही है। तो अब जैसे कि आपको यहाँ पे मैं बता दिया हूँ ना कि 2018 में और 21 में 3 साल का फ़र्क था, तो इसलिए आपका यहाँ पे जो लोअर age limit था यहाँ पे 3 साल बढ़ा दिया था, 95 से 98 कर दिया था। अब 2 साल वैकेंसी बाद आने वाली है, तो ये 98 अब 2000 हो जाएगा, ठीक है। तो सब बाकी जो है आपका वो अगस्त से ही काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे I think कि आपको इस समझ में आ गया कि ये आपका 2000 से लेकर 2000 आपका 5 तक जो है ये age limit रहने के ज़्यादा चांसेस बनते हैं, जैसा कि आप 2018 और 21 को लेकर समझ सकते हो। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया इस बात को लेकर। अब आप ये कह सकते हैं कि भर्ती जो है आपका कब तक आ सकता है। तो जैसा कि आपको पता है कि पीएमओ रैपिड एक्शन में जो है आपका भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट करने को कहा है, तो हो सकता है कि वैकेंसी जो आपका फरवरी में डेट दिया हुआ है, फरवरी 22 फरवरी को I think date दिया हुआ है, हो सकता है ये आपका जनवरी में भी आ सकता है, ठीक है। तो ये संभावनाएँ हो सकती है, तो इसलिए ये भर्ती आप सबके लिए जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, ओके। अब हम बात करेंगे यहाँ पे कि तैयारी करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बातें। तो जैसा कि मैं अभी आपको बता देता हूँ कि 2021 वाला जो भी फिजिकल हुआ है कंप्लीट, हाल ही में फिजिकल कंप्लीट हुआ है, तो इसमें बहुत सारे कैंडिडेट जो है ना आपका हाइट में छट गए थे। तो सबसे पहले अगर आप इस भर्ती की जो तैयारी करोगे, अगर आपका हाइट अगर है तभी इस भर्ती की तैयारी करना, अदरवाइज़ कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। इतना सारा आप एग्ज़ाम भी क्वालिफाई करोगे, लास्ट में आप हाइट में निकल जाओगे। इसीलिए हाइट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका इस भर्ती को लेकर, ठीक है। तो अब हम हाइट की बात करेंगे यहाँ पे। तो देखो जो कैंडिडेट आपका जनरल कैंडिडेट हो, EWS हो, OBC हो और SC candidate हो, ठीक है, इन सभी के लिए मेल कैंडिडेट का 170 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। वहीं पे अगर हम फीमेल की बात करेंगे तो फीमेल पे आपका 157 हाइट होनी चाहिए, ओके। इसमें सिर्फ हाइट को छूट उसको मिलता है जो कैंडिडेट आपका ST candidate में आता है, ठीक है, ST category में आता है, तो उनकी हाइट अगर बात करेंगे मेल का तो 162.5 आता है और फीमेल की बात करेंगे तो 150 आता है, ठीक है। तो ये आपका हाइट क्राइटेरिया जो है आपका होनी चाहिए, ओके। और दूसरी बात की है, आप लोग जैसा कि मैंने कल से परसों एक पोल डाला हुआ था, तो उसमें आप लोग ने एक कमेंट किया कि स्ट्रैटेजी के ऊपर वीडियो बनाया जाए। तो इस वीडियो का जैसा रिस्पॉन्स रहेगा, जैसा आप लोग इस वीडियो में कमेंट करोगे, तो उसके हिसाब से जो मैं आगे आने वाले टाइम में जो है स्ट्रैटेजी वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि अभी वैकेंसी में 6 महीने की लेट है, ठीक है। अभी आपका जून चल रहा है, जून I think ख़त्म होने वाला लास्ट ही चल रहा होगा।
तो उसके बाद आपका 6 मंथ के बाद जो है आपका वो वैकेंसी हो सकता है, ठीक है। तो 6 मंथ टाइम निकलने में समय पता भी नहीं चलेगा, तुरंत निकल जाएगा। इसीलिए आप लोग का जैसा इस वीडियो में रिस्पॉन्स रहेगा उसके हिसाब से मैं जो है आपको स्ट्रेटेजी एकदम परफेक्ट तरीके से बताऊंगा, ताकि आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो फिलहाल जो कैंडिडेट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना SSC GD से related authentic and informative information के लिए, ठीक है। तो फिलहाल गाइज I think कि आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट रह गया तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं टाइम रहते आपको रिप्लाई जरूर करूँगा। ओके, तो चलो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।